हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस टॉपिक में हम kvss के economics से रिलेटेड क्वेश्चन देखेंगे। तो शुरू करते हैं। राष्ट्रीय आय का आकलन। तो यहाँ पर राष्ट्रीय आय से रिलेटेड जो क्वेश्चन बनते हैं उसको हम देखते हैं। निम्नलिखित में से किसने अर्थव्यवस्थाओं की समृद्धि की दिशा में आकलन करने के लिए राष्ट्रीय आय समुच्चयों के प्रयोग का सूत्रपात किया है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा साइमन कुजनेट्स। सी ऑप्शन सही है। व्याख्या देखते हैं यहाँ पर। अर्थव्यवस्थाओं को की समृद्धि की दिशा का आकलन करने के लिए राष्ट्रीय आय के समुच्चयों के प्रयोग का सूत्रपात अर्थशास्त्री साइमन कुजनेट्स ने किया था। साइमन कुजनेट्स का मानना है कि राष्ट्रीय आय आय यानी कि national income में वृद्धि के साथ साथ अर्थव्यवस्था स्वतः ही समृद्ध होती जाती है। तो प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि आर्थिक समृद्धि ही घोतक मानी जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन किसके द्वारा सबसे अधिक सुसंगठित तरीके से किया था? तो यहाँ पर जितने भी नाम हैं, चाहे दादा भाई नौरोजी हो, ये सबके द्वारा जो है किया गया था आकलन। लेकिन सबसे यहाँ पर पूछा गया है आकलन का सब सबसे अधिक सुसंगठित तरीका किसके द्वारा किया गया था? तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा? वी के आर वी राव। व्याख्या देखते हैं। भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन जो है वी के आर वी राव द्वारा सबसे पहले अधिक सुसंगठित तरीके से किया गया था। वी के आर राव ने वर्ष 1925 में 1925 में तथा 1931 में वैज्ञानिक तरीके से राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाया था। इससे पूर्व ही दादा भाई नौरोजी ने 1868 में, तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि सबसे पहले किसने राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाया था तो दादा भाई नौरोजी हो जाएँगे। लेकिन वैज्ञानिक तरीके से सबसे पहले किसने लगाया था तो 1925 में वी के आर वी राव के द्वारा लगाया गया था। विलियम डिग्बी ने 1899 ईस्वी में तथा एफ शिराज ने वर्ष 1921 में राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाया था। आगे देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। सबसे पहला है राष्ट्रीय आय समिति का गठन पी सी महालनोबिस की अध्यक्षता में किया गया था। दूसरा है कि राष्ट्र भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन भारत सरकार के केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय सी एस ओ द्वारा किया गया था। तो यहाँ पर सी ऑप्शन दोनों चीज़ें ही सही हैं कि राष्ट्रीय आय समिति का गठन जो है पी सी महालनोबिस की अध्यक्षता में किया गया था और भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन भारत सरकार के केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा किया जाता है, जिसको सी एस ओ कहते हैं। तो दोनों ही सही है, व्याख्या देख लेते हैं। तो भारत में राष्ट्रीय आय समिति का गठन जो है 1949 में पीसी महालनोबिस की अध्यक्षता में किया गया था। महालनोबिस भारत के प्रख्यात सांख्यिकीयविद एवं नियोजनकार थे। उन्होंने ही द्वितीय पंचवर्षीय योजना का मॉडल जो है तैयार किया था। भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन भारत सरकार के केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा किया जाता है। 2 मई 1951 में यह कार्यालय केंद्रीय सांख्यिकी एवं कार्यक्रम क्रियान्वित मंत्रालय के अधीन कार्य करता था, जिसका विलय जो है राष्ट्रीय सैंपल सर्वे कार्यालय के साथ कर नए संगठन राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय का गठन किया गया था। तो इसका जो है 1951 में केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय का गठन किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर जो व्याख्या दी गई है वो भी एनसीईआरटी की बुक से ही दिया गया है और कहीं से नहीं लिया गया है। तो इस बात का भी कि बिल्कुल ये जो क्वेश्चन है बिल्कुल एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग है, बिल्कुल एनसीईआरटी के बाहर नहीं है। आगे देखते हैं, एक वर्ष की अवधि में किसी अर्थव्यवस्था में व्यवस्थित सभी उत्पादन उत्पादक संसाधनों द्वारा उत्पादित अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के बाजार के मूल्यों का योगफल कहलाता है। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आ, सकल घरेलू उत्पाद। तो ये भी हमने जो जो एनसीईआरटी है उसमें इसके बारे में बहुत अच्छे से दे रखा है, तो बहुत इम्पोर्टेंट है कि यहाँ पर कि एक वर्ष पूरे एक साल की अवधि में किसी अर्थव्यवस्था में व्यवस्थित सभी मतलब टोटल कितना उत्पादन हुआ है, चाहे वो प्राइमरी सेक्टर में हो, चाहे द्वितीय में हो और चाहे वो तृतीय में हो, तो सभी का टोटल जो है अंतिम वस्तुओं और सेवाओं बाजार के मूल्यों का योगफल जो क्या कहलाता है, सकल घरेलू उत्पाद कहलाता है। तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। व्याख्या देख लेते हैं। एक वर्ष की अवधि में किसी अर्थव्यवस्था में व्यवस्थित सभी उत्पादक संसाधनों द्वारा उत्पादित अंतिम वस्तु व सेवाओं के बाजार के मूल्यों का योगफल जो है सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट कहलाता है। इसमें आदिवासी मतलब यहाँ पर क्या है, जो हमारा भारत की सीमा के अंतर्गत जो भी हमारा प्रोडक्ट हो रहा है उसको यहाँ पर लिया जाता है। इसमें आदिवासी भारतीयों द्वारा अर्जित आय एवं विदेशी आय को शामिल नहीं किया जाता है। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एक नोट है कि जो भारत जिसमें अधिवासी भारतीय और द्वारा अर्जित आय को एवं विदेशी आय को इसमें सम्मिलित नहीं किया जाता है। अब इसको कहाँ सम्मिलित करेंगे? तो तो इसको कहाँ सम्मिलित करेंगे ये भी आगे क्वेश्चन आएगा, तो इसको देखते हैं आगे। निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। तो इसको वैसे भारतीय राष्ट्रीय आय में जो है वो ऐड किया जाएगा इन सबको, जो कि यहाँ पर छोड़ दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, मध्यवर्ती वस्तुएँ, वस्तुओं के उत्पादन में आगत के रूप में प्रयोग अंतिम वस्तु जिसमें पुनः कोई परिवर्तन नहीं होता है, हास्य मूल्य सकल निवेश के मूल्य से लिया गया लोभ। तो यहाँ पर क्या है, तीनों चीज़ें यहाँ पर सही हो जाएंगी। तो ये तो इसकी व्याख्या देखते हैं क्या है। तो यहाँ पर जो है तीनों चीज़ें सही हैं। वस्तुओं के उत्पादन में आगत के रूप में प्रयुक्त वस्तुओं को मध्यवर्ती वस्तु कहा जाता है। मध्यवर्ती वस्तुओं को कच्चे माल के रूप में प्रयोग किया जाता है। इन वस्तुओं को पुनः बिक्री की जाती है एवं उन वस्तुओं को राष्ट्रीय आय में सम्मिलित नहीं किया जाता है। अं-, अंतिम वस्तु या उत्पाद उसे कहते हैं, उसे कहा जाता है जिसमें पुनः कोई परिवर्तन नहीं होता। इसे सीमांत वस्तु कहा जाता है। इन वस्तुओं को कच्चे माल के रूप में प्रयोग नहीं किया जाता और उन्हें राष्ट्रीय आय में शामिल किया जाता है। सकल निवेश के मूल्य में किए गए लोप को मूल्यह्रास कहा जाता है। आगे है किसी दी गई अवधि के लिए एक देश की राष्ट्रीय आय तो नागरिकों द्वारा उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं के कुल मूल्य के बराबर होती है। यहाँ पर राष्ट्रीय आय पूछी है, राष्ट्रीय आय। आगे है कुल उपभोग और निवेश व्यय के योग के बराबर होगी, सभी वस्तुओं के व्यक्तिगत आय के योग के बराबर होगी, अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के मौद्रिक मूल्य के बराबर होगी। तो डी ऑप्शन क्या है यहाँ पर सही हो जाएगा। तो हमको बहुत ध्यान से जो है ऑप्शन को देखना है और देखना कि क्या चीज़ पूछ रहा है। तो यहाँ पर व्याख्या देख लेते हैं। राष्ट्रीय आय यानी कि अंतिम उत्पादित वस्तुओं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य के बराबर होती है। वस्तुओं राष्ट्रीय आय किसी देश की वास्तविक आय का वह भाग है जिसमें विदेशों से कमाई गई आय भी सम्मिलित की जाती है। तो याद रखना है यहाँ पर, याद रखने वाली बात यह है कि यहाँ पर राष्ट्रीय आय में किसको सम्मिलित किया गया है, तो विदेशों से जो कमाई की गई आय होती है उसको भी इसमें सम्मिलित करते हैं। अंतिम वस्तुओं एवं सेवा को इसलिए शामिल किया जाता है जिससे उसकी गणना एक बार से अधिक ना हो। आगे है निम्नलिखित में से किस मद को राष्ट्रीय आय के आकलन में सम्मिलित नहीं किया जाता है।
तो यहाँ पर राष्ट्रीय आय के आकलन में क्या सम्मिलित नहीं किया जाता है? तो सरकार द्वारा हस्तांतरित भुगतान, निजी हस्तांतरण, कागजी परिसंपत्तियों का क्रय विक्रय, स्वयं के लिए किया गया उत्पाद, वस्तुओं और सेवाओं के अवैध व्यापार से प्राप्त आय। तो किसको नहीं गिना जाता है? तो यहाँ पर ऐसा कुछ यहाँ पर है, डी ऑप्शन यहाँ पर सभी को गिना जाता है। बाकी व्याख्या में देखते हैं। तो राष्ट्रीय आय के आकलन में सरकार द्वारा हस्तांतरित भुगतान, निजी हस्तांतरण, कागजी परिसंपत्तियों के क्रय विक्रय, स्वयं हेतु किया गया उत्पादन एवं वस्तुओं और सेवाओं के अवैध व्यापार से प्राप्त आय को सम्मिलित नहीं किया जाता है। तो यहाँ पर क्या है, सारे ऑप्शन जो हैं इसमें किसी को भी सम्मिलित नहीं किया जाता है। आगे देखते हैं, किसी अर्थव्यवस्था में वस्तुओं और सेवाओं की गणना निम्नलिखित में से किस विधि के द्वारा की जा सकती है? नंबर एक है उत्पादन एवं मूल्य मूल्यवर्धित विधि, व्यय विधि, आय विधि। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। किसी अर्थव्यवस्था में वस्तुओं व सेवाओं की गणना में उत्पाद अथवा मूल्यवर्धित विधि जो है आय विधि या आय विधि का प्रयोग किया जाता है। इन विधियों के माध्यम से वस्तुओं व सेवाओं की गणना सरलता से की जा सकती है। इसे अधिक व्यवहारिक व मानक गणना माना जाता है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सकल राष्ट्रीय उत्पाद एवं घरेलू उत्पाद, सकल राष्ट्रीय उत्पाद और राष्ट्रीय उत्पाद पूछा है और घरेलू उत्पाद में अंतर अभिव्यक्त करना है। तो राष्ट्रीय उत्पाद में जो विदेश विदेशों में भी रह रहे हैं, जो भारत के नागरिक हैं, उनकी आय को भी यहाँ पर क्या है, जोड़ा जाता है और इसमें नहीं जोड़ा जाता है। तो शेष विश्व में नियोजित घर ये नहीं होगा। विदेशों से प्राप्त निवल कारक आय, तो डी बी ऑप्शन जो है यहाँ पर सही हो जाएगा। घरेलू अर्थव्यवस्था में नियोजित शेष ये भी नहीं होगा। तो हमारा ऑप्शन क्या है, बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। सकल राष्ट्रीय उत्पाद तथा सकल घरेलू उत्पाद के अंतर को विदेशों से प्राप्त निवल कारक आय द्वारा अभिव्यक्त किया जाता है। सकल राष्ट्रीय उत्पाद में विदेशों से प्राप्त निवल कारक आय को शामिल किया जाता है, जबकि घरेलू सकल घरेलू उत्पाद में विदेशों द्वारा अर्जित आय को शामिल नहीं किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, व्यक्तिगत प्रयोजन आय निरूपित करता है। सबसे पहला राष्ट्रीय आय, अवितरित लाभ, परिवारों द्वारा की गई निवल ब्याज अदायगी, नगर निगम प्लस सरकार और फार्मों से परिवार को दी गई आंतरिक अदायगी माइनस व्यक्तिगत कर। तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो पहला ही ऑप्शन क्या है, यहाँ पर सही हो जाएगा। तो व्यक्तिगत प्रयोजन आय क्या होता है, तो ये होता है राष्ट्रीय आय अब अवितरित लाभ, परिवारों द्वारा की गई निवल ब्याज और अदायगी नगर निगम प्लस करना है तो ये भी हमको जो है उसको देखना है यहाँ पर। तब जाके जो है व्यक्तिगत प्रयोजन आय जो है निरूपित करेगी। आगे देखते हैं यहाँ पर व्याख्या तो व्यक्तिगत प्रयोज, प्रयोज्य आय जो है यहाँ पर सूत्र दिया गया है तो राष्ट्रीय आय बराबर माइनस अवितरित लाभ वही सारा है यहाँ पर फॉर्मूला। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित दी गई अवधारणा का सही सुमेलित करना है। तो बाजार कीमतों पर शुद्ध घरेलू उत्पाद तो इसका ए जो है, ए का एक ही होगा। बाजार कीमतों पर सकल राष्ट्रीय उत्पाद तो इसका दूसरा ही है GDP plus N F I A. साधन लागत पर शुद्ध घरेलू उत्पाद जीडीपी माइनस एनआईटी। बाजार कीमत पर सकल घरेलू उत्पाद तो ये हो जाएगा C plus I plus G plus X minus M. तो यहाँ पर क्या है, सही सुमेलित ए ऑप्शन ही है। आगे देखते हैं यहाँ पर कि क्या क्या चीज़ें हैं व्याख्या में। तो बाजार कीमतों पर शुद्ध घरेलू उत्पाद यानी कि net development product at market price, तो एनडीपी नेट डेवलपमेंट प्रोडक्ट और एमपी जो है यहाँ पर मार्केट प्राइस का रखा है। का अभिप्राय जो है एक वर्ष में देश की घरेलू सीमाओं, मतलब जो हमारी देश की घरेलू सीमा है उसके अंदर निवासियों द्वारा उत्पादित अंतिम वस्तुओं द्वारा सेवाओं और मौद्रिक मूल्य से है, जिसमें स्थिर पूंजी के उपभोग मतलब मूल्यह्रास से, मूल्यह्रास मतलब मान लीजिए यहाँ पर आ, हमारा जितना टोटल जो है टोटल उत्पादन हुआ उसमें से कुछ मशीनें जो हैं ख़राब हो गई तो टोटल उत्पादन उतना नहीं कर पाया, आ, तो उसको क्या है उसकी वैल्यू को यहाँ पर माइनस कर देते हैं, घटा दिया जाता है। तो यहाँ पर वही जो है मूल्यह्रास वही हो जाएगा, तो घटा दिया जाता है। तो इस तरह से ये जो है एनडीपी बराबर जीडीपी माइनस करेंगे डीईपी, यानी कि ये जो हमारा मूल्यह्रास है उसको हम घटा देंगे। तो बाजार कीमतों पर सकल राष्ट्रीय उत्पाद किसी अर्थव्यवस्था की घरेलू सीमाओं में एक लेखा एक वर्ष में सामान्य निवासियों द्वारा उत्पादित अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के शुद्ध उत्पाद के बाजार मूल्य तथा विदेशों से प्राप्त शुद्ध आय यानी कि factor income from abroad N F I A को जोड़ा जाता है। तो इस तरह से बन जाएगा ये।
आगे है साधन लागत पर शुद्ध घरेलू उत्पाद एक लेख पूरे साल का है। एक देश की घरेलू सीमा में अर्जित साधन लाभ के कुल जोड़ में से शुद्ध अप्रत्यक्ष कर घटाने से प्राप्त होता है। तो ये इसका फॉर्मूला बन जाता है। आगे है बाजार कीमतों पर सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी और एमपी का तात्पर्य एक लेखा वर्ष में किसी देश की घरेलू सीमा में सभी उत्पादकों द्वारा जितनी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन होता है उसमें हास्य मूल्य हास्य मूल्य भी शामिल होता है। उनकी बाजार कीमतों का योग जो होता है, जो जीडीपी बराबर सी यानी कि कंजम्पशन, आई से होगा इन्वेस्टमेंट, जी से होगा सरकारी यानी कि गवर्नमेंट, और एक्स से होगा एक्सपोर्ट, और एम से जो होगा इम्पोर्ट। तो एक्स से एक्सपोर्ट, एम से एम इम्पोर्ट, तो इसको याद रखना है। बाकी यहाँ पर जो है शब्दावली भी दी गई है तो आप इसको भी देख सकते हैं। आग, अगला क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय आय के संदर्भ में आधार वर्ष से क्या तात्पर्य है? तो आधार वर्ष से क्या तात्पर्य है ये देखना है। तो आधार वर्ष से तात्पर्य यहाँ पर जिस वर्ष की कीमतों का प्रयोग वास्तविक घरेलू उत्पादन की गणना में किया जाता है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। यानी कि व्याख्या देखते हैं। राष्ट्रीय आय के संदर्भ में आधार वर्ष से तात्पर्य निर्धारित वर्ष की कीमतों का प्रयोग वास्तविक सकल घरेलू उत्पादन की गणना से करने से है। वर्तमान समय में आधार वर्ष जो है दो हज़ार ग्यारह बारह निर्धारित है। वर्तमान समय जो है इतना वास्तविक घरेलू उत्पादन की गणना की जाती है। आधार वर्ष केंद्र सरकार द्वारा निर्धारित किया जाता है। Advisory committee national of account statistics ने जो है बीस और इक्कीस को आधार वर्ष सुझाव दिया है। तो ये रहा कुछ रा, हमारी राष्ट्रीय आय से रिलेटेड क्वेश्चन। हम अगले वीडियो में हम इससे आगे के जो हैं क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।